हे एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही टेस्टी और गेहूँ के आटे से बनने वाला यह नाश्ता लेकर के आई हूँ। ना तो ये pizza है और ना ही पराठा है, लेकिन फिर भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही फटाफट से बन जाता है। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो सबसे पहले हम यहाँ लेंगे डेढ़ कप गेहूँ का आटा। आप चाहें तो यहाँ पर मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप अगर घर में बना रहे हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप आटा का इस्तेमाल करें। फिर लेंगे यहाँ पर आधा कप दही। दही थोड़ी खट्टी हो तो भी चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा खट्टा दही का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। फिर लेंगे उसमें हाफ़ टी स्पून नमक और डालेंगे हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक आटा गूँथ करके तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, जैसे कि हम पराठे या फिर पूड़ी के लिए तैयार करते हैं। फिर उसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून ऑयल और अच्छे से मिक्स करेंगे और मलते हुए इसे सान लेंगे। जब ये एक दो मिनट तक गूँथ जाए, फिर हम इसे रख देंगे दस मिनट तक के लिए रेस्ट के लिए। स्टफिंग तैयार करते हैं। तो स्टफिंग में मैंने यहाँ डाला है हाफ कप स्वीट कॉर्न, ये बॉयल्ड स्वीट कॉर्न है। फिर डालेंगे इसमें वन बाय फोर कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और डालेंगे one by four cup grate किया हुआ पनीर। आप चाहें तो पनीर को स्किप भी कर सकते हैं या फिर क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। फिर डालेंगे one by four cup grated किया हुआ गाजर, one teaspoon green chilli, two teaspoon, दो टेबल स्पून डालेंगे इसमें हरा धनिया और वन टीस्पून डालेंगे ब्लैक ऑलिव। मेरे पास था तो मैंने यहाँ डाल दिया, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। फिर डाल देंगे इसमें आधा कप मोज़रेला चीज़ जो मैंने ग्रेट करके रखा हुआ था। आप चाहें तो यहाँ पर प्रोसेस चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर डालेंगे उसमें हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर का powder, half teaspoon chilli flakes और हाफ़ टी स्पून मिक्स हर्ब। आप चाहें तो यहाँ पर केचप भी डाल सकते हैं, मेयोनीज डाल सकते हैं, आपकी चॉइस है। अच्छे से मिक्स करेंगे। जो हमारी स्टफिंग है वो बिल्कुल तैयार है। इसे रख देंगे हम साइड में और अपने आटे को चेक करते हैं। तो आटा भी यहाँ अच्छे से थोड़ा फूल गया है। इसे वापस से एक दो मिनट तक के लिए गूँथ लेंगे और रोटी बनाने जितना इससे एक लोई तोड़ लेंगे। इससे तकरीबन नौ आपके pizza Pops बन जाएंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसे एक पूड़ी के साइज़ का जितना बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला आपको यहाँ पे इसे नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखें। फिर इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे ऊपर से और इसे वापस से एक बार बेल लेंगे। फिर जिस साइड हमने धनिया लगाया था उस साइड को नीचे रखेंगे और इसमें स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग जितना एक बार में आए आप उतना डाल लें अच्छे से। ऊपर से थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं और चारों साइड्स को अच्छे से उठाते हुए हमें इससे एक पेड़े का शेप देना है।
आपको बीच में ज़्यादा आटा लगे तो आप यहाँ पर आटे को तोड़ भी सकते हैं। हल्का सा इसे दबाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल इसी तरह से। इसी तरह से मैंने यहाँ पर बाकी के pizza Pops को भी तैयार कर लिया है। बहुत ही आसानी से बन जाती है। आप चाहें तो इसे बची हुई रोटी के आटे से भी बना सकते हैं। अब जिस साइड हमने फोल्ड किया था उस साइड को हम यहाँ पर पानी लगाएंगे ताकि ये तवे में अच्छे से चिपक जाए। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से पानी लगा दिया है और लोहे के तवे को हम गरम कर लेंगे और अच्छे से उसमें चिपका देंगे। मैंने एक बार में यहाँ पर तीन डाला है, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आप फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक के लिए अच्छे से सेक लेंगे। दो से तीन मिनट हो जाए फिर हम फ्लेम को मीडियम टू हाई करेंगे और तवे को उल्टा करके अच्छे से सेक लेंगे। चारों साइड से घुमाते हुए आप अच्छे से सेकें ताकि ये जले ना, लेकिन बहुत ही अच्छे से सिक जाए। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से सिक गया है और ये फूल भी गया है। नीचे से इसे छुड़ा लेंगे और ये जो साइड साइड से ये नहीं सिका है, ये थोड़ा कच्चा लग रहा है, तो मैं यहाँ पर इसे टोंग की मदद से पकड़ करके इसे साइड को भी अच्छे से सेक लूँगी। और हाँ फ्रेंड्स, ये जो मैं टोंग यूज़ कर रही हूँ या फिर स्पैचुला जो भी आप देख रहे हैं, वो मैं अगारो ब्रांड के 14 पीस का यूटेंसिल सेट का यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से चाहें तो बाई कर सकते हैं। तो सारे pizza Pops तैयार हो गए हैं, हम उसे निकाल लेंगे और ऊपर से थोड़ा सा आप इसमें बटर लगाएं, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो लगा करके आप इसे सर्व करें गर्मा गर्म। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही फटाफट से बन जाती है। आपको बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता है, बहुत ही झटपट वाली रेसिपी है। मैं आपको इसे तोड़ करके दिखाती हूँ कितनी ज़्यादा चीज़ी लग रही है। बहुत ही ज़्यादा चीज़ी है और सब्जियों से एकदम भरी हुई है, तो हेल्दी भी बहुत ज़्यादा है। तो आप इसे प्लीज़ बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई करें। और हाँ, अगर आप टिफ़िन में देना चाहते हैं, बच्चों के लंच में देना चाहते हैं तो आप उस दे सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर यूनी रैप लेंगे। ये क्लोरीन फ्री है, केमिकल फ्री है और हंड्रेड परसेंट इको फ्रेंडली है। ये चार घंटे तक इसमें कुछ भी खाना रखने से ये बिल्कुल भी सॉगी नहीं होती है और ये माइक्रोवेव सेफ़ है। मतलब आप इसे इसमें फ़ोल्ड करते के साथ ही आप इसे माइक्रोवेव में गर्म भी कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं इसी तरह के आसान और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।